हाई गाईज, वेलकुम बेक टू माई चैनल, आज के इस व्लॉग में मैं पनीर की सबजे की रेसिपी बताने वाली हूँ, आपने मेरे स्वैबिन की चाप बाली रेसिपी में तो देखा ही होगा, कि मैंने लहसन और प्राज का, उसमें कोई भी इस्तिमाल नहीं किया था, तो थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा अद्रक, अभी मैं आपको सारे मसाले दिखाती हूँ, ये है अमारा धनिया और मिर्च का मिक्स पाऊडर, ये है हल्दी ये नमक है इस occupied में गल्ती से हल्दी थोड़ा सा डल गया, ये हैं हमारा काली मिर्च, ये थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी काली मिर्च, साबूत, थोड़ा सा इलाईची, दो तेज़ पत्ता, और ये है हमारा पनीर मसाला अब मैं आपको पनीर की पीसेस काट की दिखाती हूँ कि किस तरीके से हमें काटने हैं, आप इससे बड़े भी काट सकते हैं और बड़े छोटे भी काट सकते हैं इस तरीके से हमें पनीर की पीसेस काट करने हैं ये हो गए है, हमें कोटा फट से सारी काट लेती हूँ अब मैं आपको टामाटर और मिर्च सब काट की दिखाती हूँ, अधरक। इस तरीके से मैं इसमें ही बारीक करूँगी, आपको अगर नहीं है ये तो आप क्या गएते हैं, मिक्सर में भी कर सकते हैं, लेकिन ज्यादा बारीक मत कीजिएगा ये अब मैं सारी कर चुकी हूँ, अब मैं धन्या काट्टी है इस तरीके से हमें इन दोनों को बारीक कर लेना है, अब हम गैस अन कर लेते हैं, अब इस कडाई को पहले सूखने देंगे, अब ये सूख चुके है, इसमें हमें तेल डाल दिया है, तेल को पूरे में फैला देंगी, ताकि हमारा पनीर इसमें चिपके ना, अब हम इसमें पनीर डाल देंगे, थोड़ा तेल गरम हो चुका है, ध्यान रहे हैं, पनीर को हमें एक ही तरप से गोल्डन ब्राउन करना है, इस तरीके से फैला फैला की डालना है, एक के उपर एक नहीं डालना है, हमें तेल को पूरे में डाग करना है, धोड़ टेला करकर हम चारो तरप तेल करते रहेंगे, तक कि हमारा चिपक न जाए पनीर, बीच-बीच में भी हमें थोड़ा-थोड़ा हिला हिला के तेल को चारो तरप कर देना है, अब आप देख सकते हैं, यह मेरा कितना अच्छा से हो चुका है, यह देखे, अब हम इसे निकाल देंगे, अब हम इसे निकाल देंगे, अब इसी तरीके से जो बचे हुए पनीर है, उसको भी मैं गोल्डन प्राउन थोड़ा-थोड़ा कर लूँगे, एक तरफ से, यह मैंने कर लिया है, अब हमें मटर फ्राइ करना है, तो हमने टेल डाल लिया है, अब मटर भी डाल दिये हैं, अब इस अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक ऐसी चला-चला के इसे चारो तरफ से करके करना है, इसे तरीके से बीच-बीच में चला देना है कि हमारा एक तरफ से जल ना जाए, अब हो गया है, अब इसे निकाल देंगे, अब हम इसमें तेल डाल देंगे, कडाई में, सबजी बनाने के लिए, अब जो भी खड़े मसाले लिये थे, वो सारे डाल देंगे, अब इसे थोड़ा सा भून लेंगे, अब यह हो गया, इसमें सारा हम टमाटर और मेच का और अद्रग का पेश जो बनाया है, अब इसे भी अच्छी तरीके से हमें भूनना है, अच्छे से चलाते हुए हमें इसे भूनना है, अब हमने जो मसाले लिये थे, सारे मसाले डाल देंगे इसमें, थोड़ा सा पानी डाल के इस अच्छे से भूनने लेंगे, अब इसके अंदर हम पनीर मसाला डाल देंगे और इसे थोड़ी देर और अच्छी तरीके से भूननेंगे, हमारा मसाला जितना अच्छा भूनेगा, उतना ही अच्छा सबजी भी बनेगा, अब यह हमारा मसाला भून चुका है, तो हम इसके अंदर पनीर और मटर डाल देंगे, और इसे हम अब अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, दो-तीन मिनट हमें पनीर और मसाले को मिक्स करके भूनना है, और अब हम इसके अंदर ग्रेवी बनाने के लिए पानी डालेंगे, आपको जितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी डालिएगा, और फिल से थोड़ी देर के लिए ढख देंगे, और आप देख सकते हैं यह सबजी कितना अच्छा हो रहा है भी, अब इसके अंदर हमने जो धन्या पता काटा था वो धन्या पता डाल देंगे, और इसे भी थोड़ी सा मिक्स कर देंगे, और फिर से इसे थोड़ी देर के लिए हम ढख देंगे, अब आप देख सकते हो हमारा सबजी कितना अच्छा तयार हो चुका है, अब इसे ढख के हम गैस बन कर देंगे, और यह देखे हमारा सबजी कितना अच्छा लग रहा है, मैंने इसे पूरी और खीर के साथ सर्फ किया है, आप जिसके साथ खाना चाहें उसके साथ सर्फ कर से, खीर की रेसिपी तो मैंने इससे पहले वाले वीडियो में डाला था, आप आँ से देख लीजिएगा, अगर आपको जरूरत पड़े की तो और क्या केते हैं, आप प्लीज ट्राइ मारिएगा कि यह सबजी कैसा बना है और प्लीज लाइक, कमेंट, सेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, करको जयारो, और रहर आज उने हैं, जैण एकए यहारण में।